तो ये sugam vigyan का चैप्टर नंबर 4 धातु और अधातु का अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। तो इसके लिए आप लोग काफ़ी कमेंट कर रहे थे, तो फाइनली हम यहाँ पे अति लघु का क्वेश्चन आंसर लेकर आ गए हैं। तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मैं जब भी वीडियो को अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। और अगर आपके कोई दोस्त है इससे रिलेटेड अगर पढ़ना चाहते हैं तो उनको शेयर भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्न में सामान्यतः धातुओं का रंग कैसा होता है? तो आपको पता होगा सामान्यतः जो धातु का रंग होता है वो आपको व्हाइट ही दिखता है ना, सफ़ेद दिखता है यानी। लेकिन जो सोना सोना होता है और पीतल जो तांबा होता है उसको हम लोग देखते हैं तो उसमें थोड़ा सा पीला कलर का होता है, येलो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो उत्तर होगा वो होगा आपका सामान्यतः धातु का रंग चांदी जैसा सफ़ेद या भूरा होता है, ठीक है। तो सामान्यतः ऐसे धातु होते हैं, एक दो ऐसे अपवाद हैं जिसको हम पढ़ने के दौरान देख लेंगे। यहाँ पे एल्युमिनियम का उपयोग विद्युत केबलों में क्यों होता है? तो एल्युमिनियम का उपयोग ऐसा नहीं कि ये विद्युत का एक सुचालक है तो सिर्फ यही है, इससे भी अच्छा सुचालक है जैसे कि सोना हो गया और चांदी हो गया, ठीक है। लेकिन बात यहाँ पे आती है कि सोना और चांदी काफ़ी महंगे होते हैं, ठीक है, और यही मेन कारण हो सकता है, ठीक है। एल्युमिनियम विद्युत का अच्छा सुचालक है तो वो इससे भी अच्छा सुचालक है, मगर ये भी एक अच्छा सुचालक है तथा यह सस्ते दामों पर आसानी से मिल जाती है, इसी कारण इसका उपयोग विद्युत केबलों में होता है। तो बात समझ में आ गई होगी। ये क्वेश्चन जो आपके लिए है, यहाँ पे आपको बताना है कमेंट में कि भविष्य का धातु कौन है, ठीक है। इसका आंसर हम अगले क्वेश्चन आंसर जो इसके बाद जो क्वेश्चन आंसर बनाएंगे हम लोग लघु का, उसमें हम इसका आंसर बताएंगे। वैसे कमेंट में आप लोग बताइएगा भविष्य का धातु कौन है। यहाँ पे आपका अगला क्वेश्चन है जंग क्या है? तो जंग क्या है? जंग सिंपल जो लोहा होता है तो उसमें जो आपका अभिक्रिया होता है वायु और जल से, यानी जल रहित वायु से अगर उसमें अभिक्रिया होता है तो वो एक ऑक्साइड बनाता है, उसी को हम लोग बोलते हैं जंग। तो जंग कई विभिन्न प्रकार की लोहे की लोहे की ऑक्साइड का नाम है, ऑक्साइडों का नाम है। यहाँ पे इस तरह से लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे होगा ऑक्साइडों का नाम है, ठीक है, ऑक्साइडों का नाम है। तो एक तरह से ये ऑक्साइडों का ही नाम है। और जंग लगता है तो आप लोग देखेंगे जंग को, जंग लगने की जो आवश्यक शर्त है ये देखिए, तो जंग लगने के लिए आपका दो चीज़ होना चाहिए, पानी और ऑक्सीजन दोनों होना चाहिए। सिर्फ ऑक्सीजन हो तो जंग नहीं लग सकता या फिर पानी, इसके लिए आपको दोनों अनिवार्य है, ठीक है। तो जंग लगने के लिए पानी और ऑक्सीजन दोनों अनिवार्य, ये आपका शर्त हुआ। पांचवा नंबर में सोना नम वायु से भी अभिक्रिया नहीं करता, क्यों? तो क्योंकि जो सोना होता है वो कम अभिक्रियाशील का धातु तो है ही, आप लोग इसका जो क्रम देखे होंगे किताब में भी है, तो वो सबसे कम है और ये मुक्त अवस्था में भी पाया जाता है। ये जब ये पृथ्वी के मतलब खुदाई के दौरान निकाला जाता है तो ये मुक्त अवस्था में पाया जाता है और ये एक उत्तम किस्म का धातु है, यानी उत्कृष्ट धातु है। तो क्योंकि यह कम क्रियाशील होने व मुक्त अवस्था में पाए जाने वाले उत्कृष्ट धातु होते हैं, इसीलिए यहाँ पे आगे लिख भी सकते हैं, इसीलिए नम वायु से अभिक्रिया नहीं करता है।
सिक्स नंबर क्वेश्चन आपका अधिकांश धातुएं जल से अभिक्रिया करके क्या बनाती है? तो आपको पता होगा अधिकांश धातुएं जल से अभिक्रिया करके एक ऑक्साइड ही बनाएगा, ठीक है, ये भी आंसर हो सकता है। लेकिन बुक के अनुसार अगर हम देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ हाइड्रो हाइड्रोक्साइड, तो ये भी सही है, हाइड्रोक्साइड ही बनाता है और हाइड्रोजन गैस गैस जो है वो मुक्त करता है। तो यहाँ पे आपका उत्तर होगा अधिकांश धातुएं जल से अभिक्रिया करके हाइड्रो करके हाइड्रोक्साइड बनाती है। सिर्फ यहाँ पे पूछ रहा है क्या बनाती है, तो हाइड्रोक्साइड बनाती है, वैसे ये हाइड्रोजन गैस भी मुक्त करती है। सेवन नंबर, उन दो धातुओं के नाम लिखें जिन्हें हम चाकू से सरलता से काट सकते हैं। हमने पढ़ाते समय इसके बारे में इसका काटते हुए इसका पिक्चर भी दिखाया था कि जो आपका सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, ठीक है, इसको चाकू से आसानी से जैसे मोम को काटा जा सकता है उसी तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे सोडियम तथा पोटेशियम हो गया जिसको चाकू से सरलतापूर्वक काटा जा सकता है। अब यहाँ पे एट नंबर क्वेश्चन कि एल्युमिनियम के बर्तन में पानी उबालने पर एल्युमिनियम एवं पानी में अभिक्रिया क्यों नहीं होती है? तो एल्युमिनियम एवं पानी में अभिक्रिया क्यों नहीं होता है? तो सबसे पहले बात, जो पानी है वो एक न्यूट्रल पदार्थ है, ठीक है, ना तो वो अम्लीय है और ना ये क्षारीय होता है। और किसी भी धातु को किसी भी धातु को अभिक्रिया के लिए वो अम्लीय या तो क्षारीय होना चाहिए, न्यूट्रल में अभिक्रिया नहीं होगा। वहाँ पे अब जैसे लोहा देखें तो लोहा में आपका जल भी था और ऑक्सीजन भी था, ठीक है, वायु भी था, क्योंकि यहाँ पे इसका आंसर होगा क्योंकि पानी न्यूट्रल पदार्थ है, इसीलिए एल्युमिनियम के बर्तन में पानी गर्म करने पर कोई अभिक्रिया नहीं होता है। और अगर हम और अगर हम नाइन नंबर क्वेश्चन देखें तो तीन धातुओं को सक्रियता क्रम में सजाएं तो सबसे ज़्यादा जो इसमें सक्रिय वो पोटेशियम होता है, फिर उससे कम सोडियम, कैल्शियम, इस तरह से आपका क्रम होता है। लेकिन यहाँ पे तीन ही धातुओं को बोल रहा है तो हम लोग इस तरह से पोटेशियम, इससे कम सोडियम, फिर कैल्शियम, तो ये तीन ही धातु को आप सजा लेना, ठीक है। उसके बाद टेन नंबर क्वेश्चन में निम्नांकित में सबसे कम सक्रिय धातु कौन सी है इसमें से? तो इसमें लोहा जो है, सोडियम है और मैग्नीशियम है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग किताब में जो दिया हुआ है आपका टेबल एक तरह का, इसमें देखिएगा तो आपका तांबा जो होगा सबसे कम सक्रियता होगा, ठीक है। सोना, चांदी, पारा के बाद फिर तांबा आता है, यानी तांबा के बाद ये तीसरा चौथा नंबर में आता है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा सबसे कम, तो इसका उत्तर हो जाएगा तांबा। और आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन है फेरस सल्फेट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फेरस सल्फेट मतलब आयरन इसमें मिला हुआ और सल्फर, ठीक है, यानी फेरस सल्फेट का विलयन में तांबे की पत्थर डालने से, तो तांबा की अगर पत्थर डालें उसमें तो पत्थर पर लोहे की परत क्यों नहीं जमा होती है? इसका कारण हम लोग समझिए, क्योंकि तांबा जो होता है वो लोहे की अपेक्षा कम सक्रिय है और लोहे जो है अधिक सक्रिय है। और यहाँ पे फेरस सल्फेट में अगर या इसके विलयन में तांबा डाला जाएगा तो तांबा जो है इस फेरस को, यानी जो आयरन इसमें लोहा है उसको भी स्थापन नहीं कर पाएगा, मतलब उसको वहाँ से हटा नहीं पाएगा। इसको हम लोग अभी एक क्वेश्चन देखेंगे।
ठीक है। तो इसको विस्थापन नहीं कर पाएगा क्योंकि तांबा जो है वो कम अभी कम सक्रिय है और कम सक्रिय जो है होते हैं तत्व, वो अधिक सक्रिय को तत्व को विस्थापन नहीं कर सकते, ठीक है। और यही कारण है कि इस पे लोहा का परत नहीं जमता है। लेकिन अगर यहाँ पे होता आपका कॉपर सल्फेट होता, यानी यहाँ पे तांबा और सल्फेट का विलयन होता, सल्फर का कॉपर सल्फेट, उसमें अगर हम लोहे का पत्थर डालते तो लोहा अधिक यानी कि जो फेरस हुआ आयरन वो अधिक सक्रिय होता है तो उसको विस्थापन कर देगा और इस पर जो लोहा है उस पर आपका तांबा का पत्थर जम जाएगा, क्योंकि यहाँ पे उसको विस्थापन कर दिया है। यहाँ पे हम थोड़ा सा इसको थोड़ा सा इसको देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे साफा लिखा हुआ है कि अधिक सक्रिय धातुएं कम सक्रिय धातुओं को उनके लवण विलयनों से प्रतिस्थापित कर देती है। यानी अगर अधिक सक्रिय धातु है तो कम सक्रिय वाले को प्रतिस्थापित यानी उसको वहाँ से हटाकर वहाँ पे खुद आ जाता है, ठीक है। यहाँ पे रिएक्शन। और यहाँ पे आप देखिए ये टेबल, ये पोटेशियम सबसे ज़्यादा सक्रिय है, उससे कम सोडियम है, उससे भी कम मैग्नीशियम है। उसी प्रकार से आप लोग देख रहे हैं एल्युमिनियम है, जिंक है, फेरस है, ठीक है। और उसके बाद ये लेड है, उसके बाद तांबा है, पारा है, चांदी है, सोना है। सबसे कम सोना है, फिर चांदी है, फिर पारा है, फिर आता है तांबा। तो तांबा सबसे कम होगा आपका, चाहे वो मैग्नीशियम हो, चाहे वो सोडियम हो, चाहे पोटेशियम, सभी से कम होगा, सक्रिय होगा। फेरस से भी कम है, लोहा से भी कम है, यहाँ पे दिख रहा है। तो यहाँ पे देखिए आपका क्या कर रहा है कि इस प्रकार यहाँ पे प्रयोग बा-, ये बारह प्रयोग में अगर इसको देखिएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए कॉपर सल्फेट है, ठीक है, कॉपर सल्फेट है जिसमें अगर हम फेरस यहाँ पे मिलाया जा रहा है फेरस को, तो यहाँ पे फेरस क्योंकि यहाँ पे अधिक सक्रिय है इससे कॉपर से, इसलिए यहाँ पे कॉपर को ये विस्थापित कर, प्रतिस्थापन कर देती है, प्रतिस्थापन इसको कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये अलग हो जाता है, यहाँ पे देखिए तांबा अलग हो गया और यहाँ पे फेरस, यहाँ पे फेरस सल्फेट बन गया, ठीक है। ये हरा विलयन हो गया, ये नीला विलयन था जो, अब यहाँ पे हरा विलयन, ये तांबा अलग हो गया क्योंकि यहाँ पे कम सक्रिय था, इसको प्रतिस्थापन कर दिया। तो वही बात है यहाँ पे देखिए इसी प्रकार यदि हम इस प्रयोग से मैग्नीशियम या फिर जिंक के पतले पातर के साथ यहाँ दोहराते हैं तो वही होगा, क्योंकि मैग्नीशियम जिंक भी कॉपर से सक्रिय है, उससे सक्रिय है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए क्या हुआ, इस प्रकार लोह का, लोहा जो है ना कॉपर सल्फेट विलयन से तांबा को क्या किया, प्रतिस्थापित, प्रतिस्थापित कर देता है और कॉपर सल्फेट विलयन द्वारा मुक्त तांबा लोहे की काल, लोहे के कील पर एकत्र हो जाता है। यानी लोहे के, अब तांबा को क्या हुआ, प्रतिस्थापित कर दे, इसीलिए तांबा जो है वो लोहे की कील पर एकत्र हो जाता है। लेकिन वहाँ पे हम लोग जो क्वेश्चन देख रहे हैं उसमें क्या कर रहा है, लोहे का कील जो है एकत्र नहीं हो पाता तांबा में, ऐसा बोल रहा है। तो क्योंकि जो तांबा है वो कम सक्रिय है, ठीक है, और वो प्रतिस्थापित नहीं कर सकता, तांबा जो है वो प्रतिस्थापित नहीं कर सकता है लोहा का, ठीक है, वहाँ पे ये बोल रहा है, ठीक। यहाँ पे तेरह नंबर प्रयोग पढ़िएगा तो उसमें उससे रिलेटेड लिखा हुआ है, तो आप लोग उसको देख लीजिएगा।
ठीक है, यहाँ पे आप लोग समझ में आ गया होगा कि तांबा जो है वो कम सक्रिय है। वहाँ पे बोल रहा है तांबा का वहाँ पे डाला जा रहा है पात्र, तो क्या यहाँ पे जो फेरस सल्फेट है उसमें लोहा को तो ये प्रतिस्थापन कर ही नहीं सकता, जब कर ही नहीं सकता तो इस पे लोहा का परत नहीं जमेगा, ठीक है ना। लेकिन अगर यही उल्टा होता तो आपका यहाँ पे दिख ही रहा है, ठीक है। ठीक है, तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको पूरी क्लियर हो गया होगा। तो फेरस सल्फेट विलयन में तांबे की पात्र डालने से पात्र पर लोहे की परत क्यों नहीं जमा होता है, तो यही कारण है क्योंकि लोहा तांबा की तुलना में अधिक सक्रिय होता है या है, ठीक है। इसी कारण से आप आगे और भी लिख सकते हैं। वैसे ही अति लघु है तो इतना हम इसमें नहीं लिखे हैं। और अब हम यहाँ पे बारह नंबर क्वेश्चन देखने से पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो अच्छा लग रहा होगा या फिर लगे तो आप लाइक कर दीजिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे बारह नंबर क्वेश्चन है, एक द्रव धातु का नाम लिखना। द्रव धातु का नाम लिखना है तो वो है पारा, जो आपका कमरे के ताप पर भी लिक्विड फॉर्म में रहता है, ठीक है। ये सबको पता होगा, ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है। तेरह नंबर क्वेश्चन है, एक विद्युत के सुचालक अधातु का नाम लिखना, ठीक है। अधातु जो विद्युत का सुचालक होता है ये अपवाद में होगा, वैसे सभी अधातु विद्युत का कुचालक होते हैं, लेकिन यहाँ पे ग्रेफाइट जो कि कार्बन का होता है वो आपका विद्युत का सुचालक होता है। और साथ में ये अन्य द्रव पदार्थ जैसे कि जल हो गया, ठीक है, पानी अगर ले लें तो वो भी एक अधातु ही है, लेकिन उससे भी विद्युत का सुचालक होता है। तो ये आपका जानने के लिए बता दिया, वैसे आंसर यही होगा, ठीक है। वैसे अगर बोला जाए तो ये भी सब हो सकते हैं जो भी लिक्विड फॉर्म में रहते हैं वो भी, ठीक है। और चौदह नंबर में आपका एक क्वेश्चन है, एक द्रव अधातु का नाम लिखना। वैसे जो अधातु जो द्रव फॉर्म में हो, लिक्विड फॉर्म में, तो वो आपका ब्रोमीन है, जिसका परमाणु संख्या पैंतीस होता है, ठीक है। इसका गंध के आधार पर इसका नाम ब्रोमीन पड़ा है, तो इस भी आप याद रखिएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है वे तत्व जिनमें, इसको हम लोग यहाँ पे देखते हैं पहले। इससे पहले यहाँ पे सोलह नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि कोई दो उपधातुओं के नाम बताएं, तो इसी में इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि वे तत्व जिनमें धातु तथा अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं उसको हम लोग उपधातु कहते हैं, ठीक है। जैसे boron, silicon, germanium, arsenic, antimony और टेल्यूरियम, ये छह प्राय अपधातु कहे जाते हैं, ठीक है। और कार्बन हो गया, एल्युमिनियम हो गया, सेलेनियम हो गया, पोलोनियम हो गया और एस्टेटिन हो गया, इसको कुछ सीमा तक इसको भी उपधातु कहा जाता है। तो यहाँ पे आपका आंसर इसमें से दो कुछ कोई भी लिख देना होगा, कोई दो उपधातुओं का नाम बताए तो आपका यहाँ पे लिखा हुआ है बोरन और सिलिकॉन, ये उत्तर होगा। मैंने पीछे एक क्वेश्चन पूछा, उसका कमेंट में जरूर से जवाब दीजिएगा, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, उस धातु का नाम बताएं जिसकी आघात वर्धनीयता उच्च कोटि की हो। आघात वर्धनीयता मतलब जिसको चपटा हो ज़्यादा, मतलब ठीक है, उसमें ऐसा कुछ गुण मतलब ज़्यादा हो जो अधिक चपटा होता है। जैसे कि हम लोग एल्युमिनियम का भी देखते होंगे, उसको चपटा करके एकदम पतला एकदम पतला बनाया जाता है और उसको मिठाई वगैरह में भी यूज किया जाता है।
ठीक है, तो यहाँ पे आपका सोना और चांदी जो होता है वो सबसे अधिक आघात वर्णीय होते हैं, तो इसके लिए यही आंसर हो जाएगा। आपका बुक में लिखा हुआ है सोना और चांदी सबसे अधिक आघात वर्णीय होते हैं। ठीक है, तो उच्च कोटि की हो तो यहाँ पे सोना और चांदी होते हैं, ये आपका आंसर हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन में उस धातु का नाम बताएं जो नाम वायु में अपनी सतह पर हरे रंग का नीचे बनाती है, वो है तांबा। ठीक है, तो उत्तर होगा तांबा है, जिसपे आप जो नीचे बनाएगा वो हरे रंग का होता है, आप लोग देखे भी होंगे बर्तन वगैरह में। तो तांबा नाम वायु में अपनी सतह पर हरे रंग का नीचे बनाती है, ये आपका आंसर होगा। तो यहीं पे आपका अति लघु कंप्लीट हो जाता होगा, मतलब कंप्लीट हो जाता है। और वीडियो अच्छा लगा तो जरूर से लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कमेंट में लिखिएगा आपको, तो अगर कमेंट कीजिएगा तो जल्द से जल्द लघु उत्तरीय प्रश्न लाने का कोशिश करेंगे और वो भी बहुत जल्द आ जाएगा। तो वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं, मिलता है आपसे अगले वीडियो में, तब तक ले जय हिंद जय भारत।